हेलो गाइस, this is Shreyansh, स्वागत करता हूं आप सभी का Testpaperlive classes के अंदर। Good evening to all of you, सभी लोगों का यहां पर बहुत बहुत स्वागत है। जो लोग यार तैयारी कर रहे हो सभी लोग फटाफट से आ जाओ। जितने लोग आ चुके हैं thank you so much guys for coming. Good evening to all of you. जितने लोग आ चुके हो सभी को यार गुड इवनिंग। फटाफट से एक बार आप अपना काम कर दें, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर दें अपने दोस्तों के साथ, जल्दी से क्लास को शेयर कर दो एक बार। और जितने लोग यार तैयारी कर रहे हो वो अच्छे से तैयारी करते रहो, जितने भी एग्जाम्स है सबके लिए पढ़ना पड़ता है, बिना पढ़े अगर स्ट्रेटजी बनाते रहोगे, काफ़ी सारे क्वेश्चंस रहते हैं यहाँ पर पढ़ाई से रिलेटेड नहीं कि सर स्ट्रेटजी बता दो, कैसे पढ़ें ये बता दो, ये सोचने से कुछ नहीं होगा, पढ़ना पड़ेगा। सीधा सा एक फंडा है, किताब खोलो पढ़ना शुरू कर दो। हाँ, बस थोड़ा सा एम सेट ये रखना होता है कि क्या पढ़ना है, तो पहले सबसे बेसिक्स तो क्लियर करके रखो, क्या पढ़ना है मतलब बेसिक्स तो सारे पढ़ो, उसके बाद सोचो कि हाँ यार ये स्पेशल टेस्ट हैं, पूछ रहे हैं नहीं पूछ रहे हैं, बेसिक वाले सारे टेस्ट पढ़ के रखें, ठीक है। ठीक, तो सभी लोग फटाफट से एक बार क्लास को शेयर कर दें। Good evening to all of you, जल्दी से ज्वाइन कर लें यार। और अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है तो यहाँ पर ये जो कोर्स है ये आपको क्या बताता है, पूरा का पूरा ESIC, O triple S C, D S S B के बेसिस के ऊपर जितने भी टॉपिक्स बनते हैं वो सारे के सारे आपको यहाँ पर मिलने वाले हैं। तो वहाँ पर आपको इस कोर्स के अंदर फोर डबल नाइन के अंदर एक साल की वैलिडिटी मिलेगी, इसमें लिखा नहीं, एक साल की इसमें वैलिडिटी मिलेगी आपको, और पूरा का पूरा आपको कोर्स मिल जाएगा जिसमें आपको सारे के सारे पॉइंट मिल जाएंगे, सारे के सारे की पॉइंट, नोट्स और ये पूरा कोर्स। इसके साथ साथ इस कोर्स के अंदर आपको मिलती है मैथमेटिक्स मिल जाती है, रीजनिंग मिल जाती है, जीके करंट अफेयर्स जो होते हैं, जो भी पेपर आपका होने वाला होता है उससे सात दिन पहले या उससे दो हफ्ते पहले, ठीक है, आपको वो करंट अफेयर्स प्रोवाइड किए जाते हैं, क्योंकि चेंज होते रहते हैं ना, तो जो भी हमारे अपकमिंग करंट अफेयर्स होते हैं उनको चेंज करके दे देते हैं। गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। चलो शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास। यहाँ पर बात करी जाए सबसे पहला सवाल, और ये जो सवाल हैं ये हैं ESIC के पेपर के। ठीक है, ESIC का जो पेपर है वो आप लोग जो कह रहे थे उसके लिए ESIC का पेपर है, ये इसकी बात कर रहे हैं लोग। यहाँ पर आपसे पहला सवाल पूछा जा रहा है, in the Bence in the following condition Bence Jones protein are found in urine. किस कंडीशन के अंदर जो होता है बेंस जोन्स प्रोटीन मिलता है? ठीक है, Thank you so much Ajay. देखो आप लोग देखते रहोगे, हम लोग बनाते रहेंगे। अगर आप नहीं देखते हैं, आपको मज़ा नहीं आता है, तो हमें कुछ और चेंज करना होता है, ठीक है। आप लोगों को ये सीरीज़ बहुत पसंद आ रही थी, भौकाल सीरीज़, तो हम लोगों ने इतना इतना आगे तक कंटिन्यू रखा। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें कि इसकी all of the following condition of a Bence Jones protein, ठीक है, sorry all of which condition जिनमें दे रखी है उसमें से कौन सी कंडीशन में बेंस जोन्स प्रोटीन बनता है। यहाँ पर लुकीमिया दे दिया, अनीमिया दे दिया, ब्लीडिंग डिसऑर्डर दे दिया और मल्टीपल माइलोमा का कंडीशन दे दिया। क्या बात है, सभी लोग यहाँ पर भौकाल मचा दिए हैं पहले इस सवाल पे बहुत बढ़िया तरीके से। यहाँ पर मल्टीपल माइलोमा करेक्ट आंसर होगा। मल्टीपल माइलोमा के अंदर क्या होता है, light chain of a globin आपकी बनती हैं और यहाँ पर जब भी ये चेन्स बनती हैं तो वो हम लोगों को प्रोटीन टेस्ट के थ्रू डिटेक्ट होती है। किससे होती हैं? जो हम लोग प्रोटीन टेस्ट कर रहे होते हैं, heat heat acetic acid test कर रहे होते हैं, सेम टू सेम आप कोई सा भी कर लोगे। प्रोटीन टेस्ट अगर आप कर रहे हो तो वहाँ पर आपको मिलते हैं लाइट चेन्स, है ना। अब जब भी ये चेन्स आपको मिलती हैं तो मैं जब ये चेन मिलती हैं तो ये कहाँ मिलती हैं, जब आप लोग क्या करते हो, टेम्परेचर से ओवर हीट करते हो, पीपीटी डिसअपियर हो जाती है एंड रीअपियर वापस से हो जाती है। तो डिसअपियर और रीअपियर से ही हम पहचान पाते हैं कि बेंस जोन्स प्रोटीन जो है वो प्रेजेंट है। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है the normal renal threshold for glucose. जो आपका नॉर्मल रीनल थ्रेशोल्ड होता है ग्लूकोज के लिए वो कितना होता है। कितने लोगों ने अभी ज्वाइन किया, गुड इवनिंग सभी लोग। बस अभी हम लोगों ने शुरू ही करी है क्लास, तो फटाफट से आप लोग ज्वाइन कर लें। देखो यहाँ पर अगर आपसे जब भी पूछा जाए क्या renal threshold of a glucose, आपको सबसे पहले समझ में आना चाहिए कि रीनल थ्रेशोल्ड क्या होता है, ठीक है। जब भी हम लोग बात करते हैं रीनल थ्रेशोल्ड की, एच ओ एल डी होता है, ठीक है, रीनल थ्रेशोल्ड की, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें तो देखो हर एक चीज़ में एक ग्राफ होता है और ये ग्राफ आपका शुरू होता है और यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। तो जब भी हम लोग किसी भी थ्रेशोल्ड पॉइंट की बात करते हैं तो थ्रेशोल्ड क्या होता है, ये वाला जो पॉइंट होता है ना, इसको हम लोग क्या बोलते हैं, थ्रेशोल्ड बोलते हैं। क्या बोलते हैं, threshold, T H R E S H O L D. वो यहाँ पर एच नहीं लिख पाया था मैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर बात करी जाए थ्रेशोल्ड की बात कर रहा हूँ जब भी मैं, तो थ्रेशोल्ड का ये वाला पॉइंट, अगर देखो एक चीज़ समझना, थ्रेशोल्ड का मतलब जैसे फिजिक्स पढ़ते थे ना आप लोग, वही चीज़ बताने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पर। मैं अगर यहाँ पर से एक कार ड्राइव करूँ, मैं यहाँ पर बैठ के, फिजिक्स में हम लोग यही पढ़ते थे कि जब ये कार यहाँ तक ऊपर जाएगी और सपोज मानो कि इस पॉइंट तक आई कार, अगर इस पॉइंट तक आई तो वो क्या होगा, वापस से बैक आ जाएगी, वापस से बैक आ जाएगी, ठीक है। कार अगर सपोज मानो इस पॉइंट तक भी आई तो वापस से इसी जगह पे आ जाएगी, लेकिन अगर एक टाइम पे कार आपकी यहाँ आ गई ना तो वो क्या निकल जाएगी, आगे निकल जाएगी। तो ऐसी कौन सी कितनी एनर्जी मैं उसे दूं इस कार को कि जिससे क्या हो वो बैरियर को पार कर जाए, उसको बोलते हैं थ्रेशोल्ड।
तो जो आप लोग कट ऑफ क्लियर करते हो ना, वो होती है थ्रेशोल्ड। उसके बाद जो कार जितना आगे तक जा रही है फिर उसके हिसाब से सिलेक्शंस होते हैं। तो यहाँ पर क्या हुआ, ये मेन आपका मोस्ट टॉप मोस्ट पॉइंट हो गया। अब इसको किडनी के रिलेट में समझो, किडनी में लगा हुआ एक फिल्टर, किडनी क्या है, फिल्टर ही है एक तरीके से समझो। किडनी में जो फिल्टर है उसमें कितना ग्लूकोज डाल दूं मैं, जो क्या हो, जैसे कि अगर आपने डाल दिया ज़्यादा ग्लूकोज तो एक टाइम तक तो ऐसा होगा, जैसे सपोज मानो यहाँ पर ग्लूकोज कितना है, 110 है, 110 वापस से आपका एब्जॉर्ब हो जाएगा, 120 अगर आपने दिया वापस एब्जॉर्ब हो जाएगा, 130 दिया वापस एब्जॉर्ब हो जाएगा। लेकिन अगर सपोज मानो ग्लूकोज आ गया 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, ठीक है, तो वो क्या होगा, पार कर जाएगा। तो वो यहाँ पर कुछ वैल्यू एग्जिस्ट कर रही होगी तो वो क्या हो जाएगा, आगे आ जाएगा। तो जितना भी आपको रीनल ग्लूकोज मिलेगा, तो यहाँ पर पूछा है नॉर्मल रीनल थ्रेशोल्ड, ठीक है, रीनल थ्रेशोल्ड कितना होगा। अब यहाँ पर अगर बात करी जाए, आपने दे दिया क्या, 150 से 170, 70 से 110, 90 से 140 और 70 से 140। तो इनमें से सबसे बेस्ट ऑप्शन कौन सा रहेगा, ठीक है। इनमें से जब भी जब भी हम लोग इनमें से बेस्ट ऑप्शन की बात करेंगे, वैसे आपको पता है कि यार 180 पढ़ते हैं हम लोग, 180 मिलीग्राम पर डेसीलीटर, लेकिन यहाँ पर इन चारों ऑप्शंस के हिसाब से फिर ये चूज़ करना, वैसे 180 चूज़ करना। और जो ऑप्शन रहता है ना वो आपको काफ़ी बार मिलेगा 178 मिलीग्राम पर डेसीलीटर। तो इन दोनों में से जो भी ऑप्शन आपको मिल जाए, सिंगल वर्ड के अंदर ऑप्शंस लिखे होंगे तो कुछ ऐसे लिखे होंगे, अदरवाइज ऐसी खिड़की बनी हुई होगी। तो ये यहाँ पर जब भी ग्लूकोज 150 के ऊपर इस क्वेश्चन के हिसाब से, वैसे 180 के ऊपर जैसे ही आता है तो वो आपको कहाँ मिलने लग जाता है, यूरिन में मिलने लग जाता है, तो वो चीज़ आपकी हो जाती है। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ, और अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है which of the following crystal, which of the following, इनमें से कौन सा क्रिस्टल है जो कि फाउंड होता है इन एसिडिक कंडीशन, जो एसिडिक यूरिन होगा उसके अंदर आपको मिलेगा। ठीक है, क्लियरेंस टेस्ट पे जब क्वेश्चन लूंगा तो वो चीज़ बता दूंगा वहाँ पर। ठीक है, यार क्लियरेंस टेस्ट अपने आप में बस यही है कि यूरिन आउटपुट कितना क्लियर कर रहा है उसी को क्लियरेंस टेस्ट बोलते हैं। ठीक है, और सबसे बढ़िया जो होता है वो हम लोग क्रिएटिन क्लियरेंस और इनुलिन क्लियरेंस को चेक करते हैं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ which of the following crystal found in a acidic urine, calcium carbonate alkaline urine में मिलता है कि एसिडिक यूरिन में मिलता है, जो आंसर बी कर रहे हैं। ठीक है, ग्रो फार्मास आंसर कर रहे हैं ए, अंजलि आंसर कर रहे हैं डी, आंसर आ रहा है डी फॉस्फोरस। ठीक है, क्रिस्टल की बात कर रहा हूँ, ग्रो फार्मा आंसर कर रहे हैं सोडियम यूरेट।
सुभाषीष आंसर कर रहे हैं B calcium carbonate. Calcium carbonate जो होता है एल्कलाइन यूरिन में मिलता है, ठीक है। यहाँ पर जो आंसर बनता है हमारा वो क्या बनता है, सोडियम यूरेट। यूरेट के जो क्रिस्टल्स होते हैं वो आपको मिलते हैं एसिडिक कंडीशन के अंदर। कार्बोनेट जो होगा वो आपको मिलेगा क्या, एल्कलाइन कंडीशन के अंदर। वही चीज़ें हैं सारी की सारी सीक्वेंस है, याद करना ही पड़ेगा, उसमें कोई चीज़ अच्छा चार्ट नहीं लगा के दिया, कोई बात नहीं, अगली क्लास में वो चार्ट पढ़ा दूँ। पूरा का पूरा सीक्वेंस क्या रहता है कि आपका एसिडिक यूरिन, जैसे कि आपका जितने भी आपका कैल्शियम ऑक्सलेट जो हो गया, ठीक है, वो आपको मिल जाएगा वहाँ पर। हाँ तो वही तो चीज़ें आपको देखनी पड़ेंगी ना। अमॉर्फस यूरेट होता है, आप फॉस्फेट की बात कर रहे हो। यहाँ पर अगर बात करी जाए विच ऑफ दीज टेस्ट, अगले सवाल की बात करता हूँ मैं, यहाँ पर वो सारे के सारे क्रिस्टल्स वगैरह याद कर लो। यहाँ पर बात करी जाए which of these, which of the following test detect the presence of glucose in urine. ऐसा कौन सा टेस्ट है इनमें से जो डिटेक्ट करता है क्या ग्लूकोज इन यूरिन? सवाल है भाई बहुत ही आसान, बढ़िया सा सवाल है। इससे पहले वाला जो क्वेश्चन जो लोग मिस कर गए थे, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर दो अपने दोस्तों के साथ, जल्दी से शेयर कर दो। यहाँ पर अगर बात करें किसकी, हम लोग ग्लूकोज डिटेक्शन की यूरिन के अंदर, तो हम लोग करते क्या हैं कि सिर्फ आप लोगों ने एक ट्यूब ले लेनी है, उस ट्यूब के अंदर क्या डालना है आपको, चलो इधर लिख ही देता हूँ, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन, ठीक है, बेनेडिक्ट सॉल्यूशन डाल दो, कितना, पाँच एम एल। अपन लोग डालते कितना है, पाँच एम एल। ये भी सवाल अभी पूछा था, पाँच एम एल डालते हैं और इसमें ऐड कर देते हैं हाफ एम एल, दिख नहीं रहा होगा शायद इससे, हाफ एम एल यूरिन, या आप लोग जो पढ़ते होगे वो पढ़ते होगे आठ ड्रॉप। तो जो दोनों बहुत फेमस नाम है इसीलिए मैंने दोनों के दोनों लिख दिए। और बस इसको हमें क्या करना होता है, सिर्फ हीट करना होता है। इसको हमें क्या करना होता है, हीट करना होता है। और हीट करने के बाद क्या आता है, कलर चेंजेस आते हैं, और कलर चेंजेस जो होते हैं वो आपको अलग-अलग नज़र ट्यूब में आते हैं। ठीक, अगर कलर की मैं बात करूंगा तो सबसे पहले आपके पास यहाँ पर क्या होता है ना, ग्रीनिश कलर आना शुरू हो जाता है। उसके बाद जो आपका होता है, यार कलर नहीं मिल रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर ऑरेंज होता है, ऐसे लिख देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर येलो है, फिर यहाँ पर ऑरेंज है, और यहाँ पर क्या होता है आपका रेड कलर होता है। यहाँ पर रेड जब भी मिलेगा तो क्या होता है, मैक्सिमम यूरिन का कंडीशन के अंदर आपका ग्लूकोज होता है। ये चीज़ आपको समझ में आ रही है। टेस्ट आपसे, टेस्ट जब भी पढ़ोगे एक बार पढ़ लिया करो प्रोसीजर के अंदर क्या क्या था, क्यों, क्योंकि जब भी आप लोगों से ऐसी चीज़ें पूछी जाती है इनमें से ही कोई ना कोई से एक सवाल बना देंगे। अब यहाँ पर बात करी जाए बेनेडिक्ट टेस्ट, तो इसका परफेक्ट आंसर हो गया। हीट टेस्ट किसके लिए करते हैं, ठीक है, बाकी के ऑप्शन भी तो बचते हैं ना। अगर बात करी जाए हीट टेस्ट हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं, अभी जब इससे पहले वाला ऑप्शन था तो मैंने आपको कहा कि जो हीट टेस्ट होता है वो हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं।
अभी जब बेंस जोन्स प्रोटीन की बात कर रहे थे तो वहाँ पर मैंने कहा कि आप कोई सा भी टेस्ट यूज़ कर लो, तो वहाँ पर ये हीट टेस्ट हम लोग किसके लिए यूज़ करते हैं, प्रोटीन के लिए यूज़ करते हैं। हीट एसिडिक टेस्ट हो गया, ठीक, तो वो हमारा हो गया। यहाँ पर हे टेस्ट जो होता है वो हम लोग बाइल साल्ट के लिए करते हैं। और आपको याद होगा ना वो सल्फर पाउडर वाला टेस्ट, यहाँ पर क्या होता है, हम लोग ऐड क्या करते हैं, pinch drop of sulphur powder. ये थोड़ा सा याद रखना, येलो कलर का पाउडर होता है, अगर उसको डाल के देखते हैं वो क्या सरफेस टेंशन से डिपेंड कर रहा होता है, सिंक हो गया प्रेजेंट है, ठीक है, अगर ऊपर तैर रहा है तो नहीं है, ठीक है। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ किसकी, फाउचेट टेस्ट की, फाउचेट टेस्ट जो होता है वो हम लोग करते हैं बिलीरुबिन के लिए। हम लोगों ने यहाँ पर सारे टेस्ट देख ही लिए हैं, इनके बारे में कभी बात करेंगे। यहाँ पर ये जो टेस्ट था ये ओरिजिनली टेस्ट था जो आप लोग करते ही हैं, ठीक है। बिलीरुबिन यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अभी तक वो सारा सवाल समझ में आ गया। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, which of the following test detect the presence of blood in the stool sample. Stool sample के अंदर ब्लड आ रहा है तो कौन सा टेस्ट आप ऐसा करोगे जिससे आपको पता चल जाए कि स्टूल सैंपल के अंदर क्या है, ब्लड है। यहाँ पर ऑप्शन दे दिया Sudan black B test, benzidine test, sulphanilic acid test या सल्फोसैलिसिलिक एसिड टेस्ट। ठीक है, बहुत सही भौकाल मचाने में तो भाई एक्सपर्ट हैं यहाँ पर सभी लोग, लेकिन बाकी के सारे ऑप्शंस भी आप लोगों को पता होना चाहिए। देखो जब भी हम लोग बात करते हैं बेंजीडीन टेस्ट की, तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, benzidine test hydrogen peroxide mix करके स्टूल सैंपल के अंदर मिक्स करते हैं। वहाँ पर क्या होता है ना, डार्क ब्लू आपका ग्रीन कलर प्रोड्यूस होता है। तो ये तो हमारा क्या हो गया, बेंजीडीन टेस्ट यहाँ पर कंफर्म हो गया। कोई सा भी सैंपल हो सकता है, जब भी आप लोग ऑकल्ट ब्लड टेस्ट की बात कर रहे होते हैं वो भी यही होता है। ऑकल्ट ब्लड क्या होता है, बेसिक सा फंडा है, जहाँ पर ब्लड होना चाहिए था, जैसे सपोज मानो जहाँ पर ब्लड नहीं होना चाहिए था वहाँ ब्लड है, तो उसके लिए हम लोग बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें सूडान ब्लैक टेस्ट, ठीक, यहाँ पर अगर बात करी जाए कि सूडान ब्लैक टेस्ट अगर की बात करें तो सूडान ब्लैक कब यूज़ करोगे, जब भी ऑयल टेस्ट कर रहे होते हैं ना, ऑयल स्टूल्स के अंदर अगर हम लोग देख रहे होते हैं या ऑयल देख रहे होते हैं स्लाइड के अंदर, ऑयल हो गया, लिपिड्स हो गए, जब हम लोग इनके बारे में देखते हैं तो हम लोग सूडान ब्लैक टेस्ट करते हैं। सल्फेनिलिक एसिड टेस्ट जो होता है ये हम लोग यूज़ करते हैं कॉन्जुगेट, अभी बता दो, कॉन्जुगेट बिलीरुबिन के लिए, ठीक है, ब्लड और सीरम के अंदर, ये भी थोड़ा सा ध्यान रखना, blood and blood and serum के अंदर जब भी कॉन्जुगेट बिलीरुबिन है तो हम लोग ये सल्फेनिलिक एसिड टेस्ट यूज़ करते हैं। सल्फोसैलिसिलिक एसिड टेस्ट जो होता है वो हम लोग फिर प्रोटीन के लिए यूज़ करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर जो हमारा आंसर बनेगा बिल्कुल बेंजीडीन बन जाएगा, ठीक। सर महाराष्ट्र लैब टेक्नीशियन सिलेबस पर एक कोर्स बना दीजिए।
अलग है, ठीक है। पहले एक बार PDF तो भेजो अपने सिलेबस की, पढ़ के फिर अगर कुछ डिफरेंट लगा तो बनाएंगे। देखो अगर उससे हम लोगों का थोड़ा सा भी फ़ायदा होता है किसी भी चीज़ से, किसी भी टॉपिक से, तो फिर उसको हम लोग नहीं नेगलेक्ट कर सकते। लेकिन हाँ, अगर शायद मैचिंग सिलेबस है तो फिर हम लोग नहीं बनाएंगे। अदरवाइज़ आप क्या करना, अपना जो भी आपका PDF रहता है वो भेज देना, नहीं तो मैं मैं अपना ढूंढ लूँगा स्केड्यूल के अंदर, तो फिर टाइम होगा तो बनाएंगे उस पर। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपको ये डायग्राम देखो, अभी मैं दिखाता हूँ, इसे क्लियर करके दिखाऊंगा, ठीक है। यहाँ पर बात करी जाए the presence of a Charcot's Leyden crystal, ठीक है। कैरकोट्स लेडेन लिस्टर जो होते हैं, वो सॉरी क्रिस्टल्स जो होते हैं वो कुछ ऐसे नज़र आते हैं। ये शायद आपको यहाँ पर विजिबल भी नहीं होंगे, मतलब इस डायग्राम में मेरे को ही नहीं दिख रहे आपको, लेकिन पता है मेरे को कि वो नाइफ जैसे स्ट्रक्चर्स आपके होते हैं, ठीक है। एक मिनट, हेलो, हाँ भैया, नहीं भैया नहीं, हम्म, ठीक है, क्लास में वो भी बाद में करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर इस सवाल की बात करते हैं, थोड़ा सा इंपॉर्टेंट था। यहाँ पर बात करी जाए तो presence of a Charcot Leyden crystals in the stool indicates, जब भी ऐसे क्रिस्टल्स आपके स्टूल के अंदर दिखते हैं तो वो किसके कारण दिखते हैं। यहाँ पर आपको ऑप्शन दे दिया बैक्टीरियल डिसेंट्री, अमीबियासिस, इंटेस्टाइनल हीमोरेज या इंजेशन। मतलब जब भी आप लोगों को इंडाइजेशन हो रहा है तब आपको ये क्रिस्टल देखने को मिलेंगे। जब भी आपको ये क्रिस्टल्स मिलते हैं ना, ये याद कर लेना कैरकोट्स क्रिस्टल। देखो जब भी ये अमीबियासिस लिखा हुआ है यहाँ पर, अमीबियासिस एक पैरासाइटिक इन्फेक्शन है, ठीक है। जब भी आपको पैरासाइटिक इन्फेक्शन मिल रहा होगा ना तो ये क्रिस्टल बनता है। क्यों? इओसिनोफिल और बेसोफिल जो होती है ना वो काफ़ी बार अपना वेस्ट जो जनरेट करती है उनसे ये क्रिस्टल बनते हैं। वहाँ पर बनते हैं, एस्केरिस के अंदर बनते हैं। तो ज़्यादातर ओवरऑल ऑप्शन के अंदर ढूंढने की कोशिश करना जो पैरासाइटिक इन्फेक्शन होगा, बाकी ऑप्शन के अंदर आपको ज़्यादातर जो मैंने क्वेश्चन देखे इसके तीन चार ही क्वेश्चन है, तो उनमें क्या था ना, बाकी सारे options bacterial infection, viral infection के थे और एक ही ऑप्शन जो होता है पैरासाइटिक इन्फेक्शन का। तो यहाँ पर वैसे तो अमीबियासिस कर सकते हो, अदरवाइज दूसरे ऑप्शन के अंदर मिल सकता है एस्केरियासिस, तो वहाँ पर भी आपको ये मिलेगा क्रिस्टल, ठीक है। तो दोनों चीज़ों को ध्यान रखना, जैसा मैंने देखा वैसा बता दिया। सिलेबस व्हाट्सएप पर सेंड किया है सर, किसको? व्हाट्सएप पे किसको सेंड किया है, ठीक है बता देना, मतलब कि ये हमारे कंपनी के नंबर पे किया है eight zero seven eight six eight two eight पे, तो फिर उसके हिसाब से देखेंगे कि वहाँ पर क्या है, मतलब अलग-अलग नंबर है ना, तो फिर ढूंढना पड़ता है किसने क्या भेजा है। यहाँ पर बात करी जाए which of the following is the parasitic, वो सॉरी पैथोजेनिक पैरासाइट।
अस्थमेटिक पेशेंट में भी दिखता है क्या? अस्थमेटिक पेशेंट के लिए पता नहीं, पैरासाइट के लिए पढ़ रहा था क्योंकि पैरासाइट में ही मिला ये चीज़, ठीक है। जब पैरासाइट का आप जब भी वो पढ़ोगे ना, क्लिनिकल सिग्निफिकेंस पढ़ते हैं ना हम लोग की पैरासाइट्स के अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं, तो कॉमन पैरासाइट में वहाँ पर लिखा हुआ है ये चीज़। यहाँ पर बात करी जाए which of the following pathogenic parasite. अब यहाँ पर देखो बहुत बढ़िया, सभी लोगों ने आंसर किया है, अच्छी बात है। ऑप्शन क्या दे दिया, एंटामीबा कोलाई, एंटामीबा वो सॉरी एंडोलिमिक्स नैना, ठीक है, और यहाँ पर लिख रखा है इंडोमा ब्यूची और एंटामीबा हिस्टोलाइटिका। हम लोग क्या पढ़ते हुए आ रहे हैं, बाकी सारे ऑप्शन हटा दो, हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं एंटामीबा हिस्टोलाइटिका। एंटोअमीबा हिस्टोलाइटिका अगर हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं तो हमारे लिए क्या होगा, वही पैथोजेनिक है, क्योंकि हम पढ़ी पैथोजेनिक रहे हैं। तो जब भी हम लोग पैथोजेनिक पढ़ रहे हैं आंसर लगा दो, बाकी सारे छोड़ दो। और देखो याद कर लो कि ये तीनों क्या है, नॉन पैथोजेनिक है। ये लोडेमिया जो होता है ना, ये भी नॉन पैथोजेनिक होता है, एंटामीबा जो होता है वो भी पैथोजेनिक हो, नॉन पैथोजेनिक होता है। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आप लोगों से पूछा जा रहा है, in which of these condition is appearance of a C S F, सीधे सी एस एफ पढ़ दिया, cloudy, shift to left shift to right, ये हीमोग्लोबिन कर्व की बात हो रही है। ठीक है, यहाँ पर अगर बात करी जाए कि जब भी आपका सी एस एफ की कंडीशन के अंदर क्या हो रहा है, अपीयरेंस आ रहा है, सी एस एफ जो है वो क्लाउडी दिख रहा है, वो किस कारण दिखेगा? ऑप्शन दे दिया, नॉर्मल में ही क्लाउडी दिखाई देता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन में दिखाई देता है, फंगल में दिखाई देता है, वायरल इन्फेक्शन में दिखाई देता है। बहुत बढ़िया। देखो सवाल सारे के सारे मज़ेदार होने वाले हैं, बहुत मज़ा आएगा अगर ऐसे सवाल अगर आप कर पा रहे हो, बहुत अच्छी बात है। ESIC के पेपर में आए हुए सवाल हैं और हर एक सवाल अपने आप में इंडिविजुअली एक लेवल लेके बैठा हुआ है। कोई भी आप सवाल ऐसा नहीं कह सकते कि ये सवाल बहुत एकदम लप्पू सा सवाल पूछ लियो, ऐसा नहीं है। सारे सवाल बहुत अच्छे हैं। सी एस एफ एग्जामिनेशन जब भी बच्चा पढ़े तो उसको यही पढ़ना चाहिए कि क्लाउडी कंडीशन कब होगी, प्रोटीन कब ज़्यादा होगा, प्रोटीन कब कम होगा, ग्लूकोज का यूटिलाइजेशन कब होगा, कब नहीं होगा, ठीक है। सारी चीज़ें एक क्लास में बताना मेरे लिए पॉसिबल भी नहीं होता, तो आपको वो चीज़ें पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। कोशिश करते हैं यहाँ पर। यहाँ पर अगर बात करी जाए which of the following condition appearance, अगर सी एस एफ क्लाउडी आपको दिखाई दे रहा है तो क्लाउडी मतलब कि उसके अंदर कुछ ना कुछ हुआ है। तो जब भी आप लोग जैसे अगर हम लोग सी एस एफ की बात करते हैं तो नॉर्मली जो सी एस एफ होता है वो क्लियर होता है।
क्या होता है आपका बिल्कुल ट्रांसपेरेंट क्लियर होता है, तो नॉर्मली तो क्लियर होता है, तो बचता है क्या, ये इन्फेक्शन। तो जब भी हम लोग क्या करते हैं बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है तो वहाँ पर क्या होता है ना कि आपका प्रोटीन लेवल जो होता है बढ़ जाता है, ठीक है। आपके न्यूट्रोफिल्स होते हैं जो कि बढ़ जाते हैं, लिम्फोसाइट्स बढ़ते हैं यहाँ पर वायरल इन्फेक्शन के अंदर मोनोसाइट बढ़ते हैं, लेकिन वायरल इन्फेक्शन को आप, वायरस बहुत छोटा पार्टिकल है तो उसके कारण कोई भी क्लाउडीनेस नहीं जनरेट होती है, इसीलिए बैक्टीरियल इन्फेक्शन के अंदर क्या होता है सीएसएफ में आता है। और जितने भी फंगस होते हैं ना वो भी ईस्ट लाइक होते हैं, तो वो भी इतने अच्छे से ऑब्जर्व नहीं होते हैं, इसीलिए यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो आपको। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, the, the complete absence of a semen ejaculation is called, ठीक है, ठीक है, कंप्लीट इजैकुलेशन मतलब कि ऑफ हो जाए तो उसके लिए हम लोग क्या बोलते हैं, ओलिगोस्पर्मिया, हाइपोस्पर्मिया, हाइपरस्पर्मिया या आपका एस्पर्मिया। क्या बात है यार, आज तो मैं बोला नहीं हूँ तो हो जाते हैं। चलो बहुत बढ़िया बात है, ऐसा ही सैटरडे तक देखना है, सैटरडे तक हो जाएगा तो संडे टेस्ट ओपन करेंगे फिर। बहुत बढ़िया, जितने लोग भी यहाँ पर ऐड हुए हैं बहुत अच्छी बात है, ऐसे सवाल आप लोग करते रहो, क्योंकि यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है complete absence of a semen ejaculation. Complete absence of a semen ejaculation होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, एस्पर्मिया बोलते हैं। सीमेन की बात हो रही है, और एजोस्पर्मिया जो लिखते हैं ना, एजो ए डबल जेड ओ, ठीक है, एजोस्पर्मिया क्या होता है, वहाँ पर स्पर्म एब्सेंट होता है। तो यहाँ पर क्या है, एस्पर्मिया लिखा हुआ है सीमेन के लिए, ठीक है। यहाँ पर बात करी जाए हाइपरस्पर्मिया मतलब ज़्यादा आ रहा है, जब भी अगर हाइगो हाइपो बोला जा रहा है कम हो रहा है। ओलिगो के अंदर क्या होता है ना, नंबर क्या होता है लेस देन आ जाता है आपका बीस हज़ार के, ठीक। तो यहाँ पर बात करी जाएगी, बन गया आपका ऑप्शन आराम से। यहाँ पर बात करी जाए इंक्रीज इओसिनोफिल, देखो यहाँ पर कंडीशन बना रहा है इंक्रीज इओसिनोफिल, आगे पढ़ो कहाँ पर इन कंडीशन होगी, स्पूटम सैंपल इज एसोसिएटेड, और छोटा सा कंडीशन बना है लेकिन आप लोगों के बहुत इंपॉर्टेंट है। इओसिन वो सॉरी इओसिनोफिल, ठीक है, इओसिनोफिल जो होगी वो स्पूटम के अंदर कब बढ़ेगी, मैं इओसिन पढ़ा था पहले भी, सॉरी, इओसिनोफिल जो होगा स्पूटम के अंदर कब बढ़ेगा, ठीक है। एक सौ साठ हो गए, मतलब कि पचास क्वेश्चन की जगह तुम्हें अस्सी क्वेश्चन देने पड़ेंगे। बिल्कुल एजोस्पर्म, एजोस्पर्मिया जो होता है उसके अंदर स्पर्म होता ही नहीं है।
यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है इंक्रीज इओसिनोफिल। अब आपको ऑप्शन क्या दे दिया, pyogenic infection, asthma, inflammatory condition या ट्यूबरक्लोसिस। क्या आंसर कर रहे हैं सभी लोग? आंसर आ रहा है सी, आंसर आ रहा है बी, अस्थमा। चलो यहाँ पर देखते हैं, पूजा आंसर कर रही हैं, आशियाना आंसर कर रही हैं तीन, राज आंसर कर रहे हैं बी, सुभाशीष आंसर बी कर रहे हैं, राहुल बी कर रहे हैं, अश्विनी बी, ठीक है, जोया खान आंसर डी कर रही हैं, DMLT पॉइंट आंसर बी कर रहे हैं, शिवानी लूजर, दीपक नहीं सर दो दिन रखो टेस्ट अभी। यहाँ पर बात करी जाए, चलो जल्दी से क्वेश्चन की बात करें। अच्छा सौ क्वेश्चन रखना, अरे क्या बात है। चलो जो भी है अभी डिसाइड करते हैं। अभी तक तो सिर्फ मैंने तो जो क्वेश्चन बनाए थे वो पूरा का पूरा प्रिपेयर सेट ही था, अभी देख लेंगे। वही था कि अगर ये नहीं होते ना लाइव तो अगले मंडे से मैं वो क्वेश्चन को करा देता क्लास के अंदर, ठीक है। देखो ऐसा करेंगे, आपको संडे टेस्ट तो आप कर ही लेना, वो जितने भी क्वेश्चंस होंगे ना फिर वो आपको मैं क्लास में करवा दूंगा। पिछली बार मैंने थोड़ा सा देखा कि काफ़ी बार क्वेश्चन तो हो जाते हैं बच्चों से, फिर उनको वो आंसर नहीं मिलते हैं, तो वो कर लेना एक बार, उसके बाद उसको भी सॉल्व करवा दूंगा। तो बिल्कुल हकुनामा टाटा, यानी कि कोई चिंता नहीं, सब कुछ यहाँ पे सॉल्व करवा के देंगे। बस यहाँ पर जो आंसर कर रहे हो, जो लोग आंसर सी कर रहे हो, इन्फ्लामेटरी कंडीशंस वगैरह, तो आप लोगों को सबसे पहली चीज़ समझ में आनी चाहिए। देखो क्वेश्चन करने की अप्रोच समझो, ठीक है। एस राजकुमार बिल्कुल ठीक है, खुश, हाँ ऐसे तुम लोगों को अगर जिसमें भी खुशी मिलती है ना बता दिया करो तुरंत के तुरंत नाम, है ना। तो यहाँ पर अगर बात करी जाए इओसिनोफिल की, इओसिनोफिल क्या होता है पहली चीज़ समझो। इओसिनोफिल जब भी बढ़ने की बात होती है तो हम लोग सबसे पहली कंडीशन रखते हैं पैरासाइटिक इन्फेक्शन और एलर्जिक रिएक्शन। इसमें बढ़ता है इओसिनोफिल का। जब भी हम लोग इंक्रीज की बात करते हैं तो आपका क्या होगा, पैरासाइटिक इन्फेक्शन होगा, नहीं तो सेकंड कंडीशन, ये आपकी फर्स्ट है सॉरी, और सेकंड कंडीशन होगी आपकी एलर्जिक। एलर्जिक कंडीशन जब भी होती हैं या पैरासाइटिक इन्फेक्शंस होता है तब आपका बढ़ जाता है। कुछ ड्रग्स जो होती हैं वो कम भी करती हैं, ज़्यादा भी करती हैं, तो वो अलग चीज़ है, ठीक है। बहुत बढ़िया बात है भाई, ये तुम लोग लेके जाओ और अच्छी बात है। अभी संडे टेस्ट के बारे में सब बात करूंगा मैं, ठीक है। जितने भी लोग मेरे साथ अभी जुड़े हुए हैं, करंटली संडे टेस्ट होगा, ठीक है, और उसके बारे में मैं आपको एंड ऑफ द क्लास बताऊंगा कैसे होगा, कब होगा, क्या-क्या होगा, ठीक। अभी चलो यहाँ पर सवाल समझ लो यार पहले, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है ये। अगर जब भी मैं बात करूं eosinophil, parasitic infection, allergic reaction में बढ़ता है। यहाँ पर पायोजेनिक जो भी होता है वो कौन होता है, बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। पायोजन की हम लोग जब भी बात करते हैं तो वो बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। अस्थमा जो है वो क्या है, एलर्जिक रिएक्शन है। अस्थमा के अंदर क्या होता है ना, एलर्जिक जैसा सिम्टम्स रहता है पूरा, तो वहां पर होता है। इन्फ्लामेटरी कंडीशंस जो होती हैं वहां पर कोई सी भी इन्फ्लामेशन हो सकता है, ठीक है। और ट्यूबरक्लोसिस के अंदर हम लोग की अभी बात कर रहे होते हैं, जो आप लोगों ने आंसर किया, तो वहां पर लिम्फोसाइट्स, मोनोसाइट्स हम लोग इंक्रीज हो रहे होते हैं। तो यहाँ पर asthma is the correct answer, जो अस्थमा होता है वो करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। आज यार भाई यार क्या कर रखा है तुम लोगों ने, बहुत बढ़िया बात है। 176 लाइव लोग देख रहे हैं। तो चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। सवाल पढ़ लो पहले, बहुत अच्छे अच्छे सारे सवाल हैं। एक भी सवाल में मज़ा तो आने वाला है, एक भी सवाल ऐसा नहीं होगा जिसमें मज़ा नहीं आएगा, ठीक है।
बिल्कुल तुम लोग खुश रहो तो फिर टेस्ट भी करेंगे। देखो मैं खुश हूँ तो तुम लोग फिर अपने आप खुश हो जाओगे, ठीक। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें which of the following feature transudate, ठीक है, अभी इसके बारे में बात करता हूँ, इस वर्ड के बारे में। ट्रांसड्यूट जिसको पता है वो वैसे ही इस क्वेश्चन को कर लेगा। यहाँ पर बात करी जाए specific gravity below than 1.018, ठीक है, स्पेसिफिक ग्रेविटी अबव देन 1.081, ठीक है। ये यहाँ पर बात करी जाए protein less than one point, वो sorry less than 2.5 gram per decilitre या bacteria usually present. What is the following feature of a transudate? Transudate का क्या फॉलोइंग फीचर रहेगा इन चारों में से? अब ऑप्शंस ये वाले हैं, आप ऑप्शन पढ़ लेना, ठीक है। 200 पार कराओगे तो फिर तो सब्जेक्ट पे काम करना पड़ेगा, तो अपने को काम थोड़ा सा बढ़ जाएगा, लेकिन ठीक है, संडे टेस्ट बनाना ही एक अपने आप में बड़ा टास्क है, ठीक है। ओ ट्रिपल एस सी का पेपर एक बार फिर से करवा दूंगा, ठीक है, पहले ही जो मैं करवा चुका हूँ, लेकिन वो क्वेश्चन थोड़े से रिपीट होंगे, बहुत तेज़ी से करवाऊंगा। जितने लोग हैं ओ ट्रिपल एस सी के नोटिफिकेशन पहले से मिल जाएगा, करवा दूंगा भाई, तुम लोग चिंता मत करो, ठीक। और बताओ, यहाँ पर अगर बात करी जाए, सब लोग तुक्का लगा रहे हैं, क्या कर रहे हो भाई, तुक्का क्यों लगा रहे हो, सवाल तो बहुत बढ़िया है। सबसे पहली चीज समझो, वो ट्रांसड्यूट क्या होता है, ठीक है। ESIC के पेपर ही करवा रहा हूं भाई, ESIC का ही पेपर है, है ना। यहाँ पर बात करी जाए ट्रांसड्यूट का क्या मतलब होता है, ऐसा फ्लूइड, देखो ये फ्लूइड जो कि पास हो जाए किससे, पास थ्रू, ठीक है, मेम्ब्रेन से जब भी पास हो जाए स्क्वीजिंग करने से, वो ट्रांसड्यूट्स होते हैं। तो हम लोग जब भी हम लोग फ्लूइड्स की बात कर रहे होते हैं तो फ्लूइड्स, ऐसे फ्लूइड जो कि क्या कहूँ पास हो जाएं जल्दी से मेम्ब्रेन से, तो उसके लिए हम लोग बात कर रहे होते हैं। अभी जब भी इन फ्लूइड्स को पास करना होता है ना, ये फ्लूइड्स की जो कैटेगरीज होती हैं, बॉडी एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड्स की बात कर रहा हूँ, extra cellular fluids, extra cellular fluids जो होते हैं ना, ज़्यादातर सारे ट्रांसड्यूट की कैटेगरी में आते हैं। तो एक्स्ट्रा सेलुलर फ्लूइड्स के अंदर हम लोग क्या करते हैं, दो चीज़ें कंसीडर करते हैं। ये बहुत मतलब जब आप शुरुआत करते हो ना, आपने बर्नौली प्रिंसिपल्स वगैरह वहाँ पर Biochemistry में शुरू हो रहा होता है, या बेसिक चीज़ें आपके सेल के अंदर जब फ्लूइड एक्सचेंज हो रहा होता है वहाँ पर लिखी हुई होती हैं, तो वहाँ पर ऑप्शन के हिसाब से नहीं लिख रहा हूँ, वो बुक के हिसाब से लिख रहा हूँ। स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होती है ना, वो आपकी होती है 1.012 से लेकर 1.018 तक, है ना। और जो आपका प्रोटीन होता है, प्रोटीन होता है लेस देन 2.5, ठीक है, मिलीग्राम पर डेसीलीटर, वहाँ पर मेंशन ही कर देता हूँ, ठीक है, डेसीलीटर। तो यहाँ पर ये स्पेसिफिक ग्रेविटी, अब इन्होंने ऑप्शन में क्या दिया था, वन एट दिया था। देखो यहाँ पर लास्ट वाला टर्म मैच कर रहा है, तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें 1.021 कोई सा भी ऑप्शन होता तो बिलो मतलब इससे कमी, तो ये भी आपका लेस देन ही रहता है, ठीक है। तो ये लेस देन इस वाला कंडीशन बन जाएगा और प्रोटीन is less than ये वाला कंडीशन बन जाएगा। ये वाला और ये वाला जो है ना वो क्या है, करेक्ट है, इन्होंने करेक्ट ही पूछा which of the following feature, बिल्कुल ठीक है। तो अब एक और तीन किस ऑप्शन में है, एक और तीन इस ऑप्शन में है, तो ये दो करेक्ट आंसर हो जाएगा। जितने लोगों ने आंसर बी किया है सही किया है, मैं उस टाइम पे भी नहीं देखा था क्या आंसर हो रहा है, इसीलिए मैं पहले भी नाम नहीं देखा, ठीक है। जितने भी लोग यहाँ पर बी आंसर किए बिल्कुल सही किए हो। तो जितने भी ऐसे फ्लूइड्स होते हैं जो एक्स्ट्रा सेलुलर मेम्ब्रेन से पास आउट हो जाएं उनके लिए यहाँ पर हम बात कर रहे होते हैं। अगला सवाल देखो, सवाल देखो कितने भौकालदार हैं एकदम, सवाल देख के ही आधे बच्चों को मजा आ जाएगा। सवाल पूरा समझाऊंगा तो शायद समझ में भी आ जाएगा। यहाँ पर बात करी जाए which of the following statement is true about synovial fluid examination findings. Synovial fluid की एग्जामिनेशन फाइंडिंग के लिए हम लोग क्या देखते हैं, तो यहाँ पर बात करी जाए urate crystal are found in a gout arthritis. जो यूरेट क्रिस्टल होता है गाउटी एथराइटिस जो होता है उसके अंदर फाउंड होता है। Cholesterol crystal are found in a rheumatoid arthritis, rheumatoid arthritis के अंदर होता है। यहाँ पर बात करी जाए rhomboid calcium pyruvate is crystal is found in, लिख दिया इन्होंने गाउटी एथराइटिस, गाउटी एथराइटिस के अंदर होता है। या आपको लास्ट ऑप्शन मिल गया cholesterol crystal are found in a gouty arthritis, इन्होंने यहाँ पर भी यही लिखा है ना। हाँ देखो, एक तो रूमेटॉइड एथराइटिस, गाउटी एथराइटिस। अब इसमें देख लेते हैं क्या क्या सही है क्या क्या गलत है। कृतिका यहाँ पर आंसर कर रही है ए, स्नेहा आंसर कर रही है बी, रंजना आंसर कर रही है बी, सभी लोग यहाँ पर आंसर कर रहे हैं ए बी, जो भी आंसर हो रहा है बहुत बढ़िया बात है। देखो अभी चीज़ समझ लो, जब भी गाउटी एथराइटिस होता है ना, गाउटी एथराइटिस के अंदर क्या मिलता है, यूरेट क्रिस्टल मिलते हैं। आप बोलते हो ना गाउट हो गया है, तो गाउट के अंदर क्या होता है, यूरिक एसिड ज़्यादा मिलता है। बेसिक चीज़ है, समझने वाली चीज़ है, दिमाग लगा के समझोगे आराम से चीज़ आएगी। घरों की चीज़ है, घरों में यही बात हो रही होती है कि क्या हो गया है, गठिया हो गया है, गठिया में क्या हुआ है, यूरिक एसिड बढ़ गया है। और सर्दियों में आपको देखने को मिलेगा, ये अभी सर्दियाँ आ जाएंगी ना थोड़े दिन बाद, आपको मिलेगा कि ये प्रॉब्लम थोड़ी सी ज़्यादा हो रही है। जिन लोगों के क्रिस्टल्स होते हैं ना वो सॉलिड हो जाते हैं यूरिया के, तो वो थोड़ा सा हार्डनेस देती है, जॉइंट स्टिफ्स रहते हैं, ठीक है। तो वो कहाँ पर मिलता है, गाउटी एथराइटिस के अंदर यूरेट क्रिस्टल मिलता है। पहला स्टेटमेंट तो सही हो गया, मैं यहाँ टिक कर रहा हूँ, नीचे फिर ढूंढ लेंगे कौन सा ऑप्शन सही है। सेकंड चीज बात करी जाए, cholesterol crystal are found in rheumatoid arthritis. Rheumatoid arthritis जो होता है जेनेटिक है, तो वहां पर क्या होता है आपको कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल मिलता है, सही स्टेटमेंट है। यहाँ पर बात करी जाए रोम्बॉइड, ये ऐसे वाले जो स्ट्रक्चर्स होते हैं ना इनको बोलते हैं, मतलब मैं तो गणित के बात बता रहा हूँ, रोम्बॉइड यही होता है, ठीक है। और यहाँ पर बात करी जाए कैल्शियम पा-, calcium pyrophosphate crystal are gouty arthritis.
गाउट एथराइटिस के अंदर हम लोग बात कर रहे हैं यूरेट क्रिस्टल है, कैसे हैं, यूरेट क्रिस्टल है, तो यहाँ पर रोम्बॉइड क्रिस्टल होगा ही नहीं। और लास्ट ऑप्शन दे दिया cholesterol crystal are found in, हम यहीं पे कंफर्म कर चुके हैं रूमेटॉइड एथराइटिस के अंदर है, तो यहाँ पर गाउट एथराइटिस में होगा नहीं। गाउट के अंदर क्या होता है ना, ज़्यादातर क्या होता है, जॉइंट्स जो होते हैं वो टेढ़े मेढ़े से हो जाते हैं। जैसा हम अभी तो सीधे ही हैं, लेकिन जिनके भी गाउट होता है उनके जो जॉइंट्स होते हैं वो ऐसे थोड़े से टेढ़े हो जाते हैं। तो यहाँ पर जो भी ऑप्शन बन रहा है ढूंढो, एक चार नहीं बन रहा, एक नहीं बन रहा, अरे यार पहला ऑप्शन सही है, नीचे से पढ़ने लग गया था, ठीक है। तो यहाँ पर जो फर्स्ट और सेकंड होगा वो करेक्ट होगा। गाउट के अंदर ये रोम्बॉइड मिलेगा नहीं, रोम्बॉइड जो होता है ना वो आपका जब भी अक्यूट एथराइटिस की कंडीशन, ओ सॉरी क्रॉनिक एथराइटिस की कंडीशन होती है तब वहाँ पर बनता है। और कोलेस्ट्रॉल क्रिस्टल जो होते हैं वो यहाँ पर होते ही हैं। तो ये चीज़ भी आपकी पकड़ में आ गई होगी। बात करी जाए यहाँ पर अपने अगले सवाल की, which of the following statement is true regarding semen analysis. फिर से आ गया है सीमेन एनालिसिस का क्वेश्चन। या सीमेन एनालिसिस पे तो आपको क्लास भी है। यहाँ पर अगर बात करी जाए सीमेन एनालिसिस के लिए ट्रू क्या रहने वाला है, ऑप्शन आपको दे दिया एब्सेंस ऑफ फ्रैक्टोज, अगर फ्रैक्टोज एब्सेंट है रिजल्ट इन, उसके अंदर रिजल्ट आएगा कंप्लीट मोटाइल स्पर्म, क्या होगा, कंप्लीट मोटाइल स्पर्म होंगे, ठीक। अब सेकंड ऑप्शन आपको क्या दिया है, absence of fructose result in, उसके अंदर रिजल्ट आएगा completely immotile sperms. Third option दे दिया glucose are given to the energy of spermatozoa and sucrose are given to the energy of spermatozoa. ठीक है, क्या ऑप्शन लिख दिया यार, यहाँ पर सभी लोग आंसर कर रहे हैं बी, बहुत बढ़िया बात है, ऐसे ही भौकाल मचाते रहो, मजा आना चाहिए सभी लोगों को। जब भी हम लोग बात कर रहे हैं किसकी, देखो सीमेन एनालिसिस की बात करते हैं। सीमेन के अंदर आपको पता है आप लोग जो रेसिनॉल डाइज यूज़ करते हो वो किसके लिए करते हो, रेड कलर आता है, फ्रैक्टोज के लिए करते हैं। फ्रैक्टोज टेस्ट हमारा जो कंफर्म हो जाता है, अगर फ्रैक्टोज एब्सेंट है तो फ्रैक्टोज जब भी एब्सेंट होता है तो हम लोग क्या चेक कर रहे होते हैं, मोटिलिटी एब्सेंट है। फ्रैक्टोज क्या कर रहा है, एनर्जी प्रोवाइड कर रहा है, एनर्जी नहीं है स्पर्म नहीं मूव करेगा। इसीलिए अगर फ्रैक्टोज की कमी हो जाती है, बनाना वगैरह जो है फ्रैक्टोज बेस्ड फ्रूट्स हैं, कुछ फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो ग्लूकोज बेस्ड होते हैं, कुछ फ्रूट्स ऐसे होते हैं जो फ्रैक्टोज बेस्ड होते हैं। तो जो लोग भी क्या करते हैं, मतलब कि जिनकी भी इनफर्टिलिटी कंडीशन रहती है, उनको ऐसे फ्रूट्स बताए जाते हैं जिनमें फ्रैक्टोज ज़्यादा हो, ठीक है, उनमें फ्रैक्टोज ज़्यादा हो तो वो फ्रैक्टोज ज़्यादा होगा, स्पर्म मोटिलिटी बढ़ जाएगी और हो सकता है एक स्पर्म अचीव कर जाए ओवम तक, शायद फर्टिलिटी हो जाए, ठीक है। तो यही यहाँ पर कंडीशन जब हम लोगों की बात हो रही होती है कि अगर एब्सेंट ऑफ ए फ्रैक्टोज, अगर फ्रैक्टोज आपका एब्सेंट है तो क्या होगा, इनमोटाइल स्पर्म होगा। और इन्होंने ट्रू ही पूछा है ना, हाँ देखो ट्रू स्टेटमेंट पूछा है तो आंसर बी बन जाएगा, ठीक है। सभी लोगों ने यहाँ पर ट्रू आंसर दिया है, ठीक है। थोड़ा सा वॉइस बढ़ा दूं, मेरा ही खराब हुआ हुआ है, सिस्टम का तो सही है वॉइस।
ठीक है यार, मुझे नहीं लगता शायद रिक्वायरमेंट है वॉइस की, क्योंकि वो सिस्टम में पूरी ही है आवाज़। अगर इससे ज़्यादा बढ़ा दूंगा तो शायद जो नॉइज़ कैंसिलेशन हेडफोन लगा के बैठे होंगे उनको प्रॉब्लम हो जाएगी उस आवाज़ से, क्योंकि वो फिर इंस्ट्रक्शन देता है वो कि वहाँ पर प्रॉब्लम आएगी, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर बात करी जाए which of the following statement is true regarding the stool examination. अभी यहाँ पर फिर से ऐसा आ गया कि यहाँ पर which of the following is true, जब भी आप लोग बात कर रहे हो स्टूल एग्जामिनेशन की, जो भी ट्रू है उसके लिए क्या रहेगा, ठीक। तो यहाँ पर अगर हम लोग बात करें amoebic dysentery caused by the Entamoeba histolytica, true पूछ रहा है। Amoebic dysentery is caused by the Entamoeba coli, steatorrhoea is caused by the Giardia lamblia, ये ये होता है, सॉरी मैं लिख देता हूँ यहाँ पर, ऑयली स्टूल, ऑयली स्टूल को बोलते हैं स्टेकोरेज, ठीक है। स्टेकोरेज जो होता है मतलब कि उस स्टूल के अंदर क्या हो रहा है, ऑयल आ रहा है। ये सेम दोनों वर्ड सेम ही लिखे हुए हैं, ऑयली स्टूल के बारे में बात कर रहे हैं, is caused by the Lodem's amoeba. तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल गया है कि कौन सा करेक्ट स्टेटमेंट है। एक दो सही है, एक तीन सही है, एक चार सही है, या दो और तीन सही है। सब लोग कह रहे हैं एक और तीन सही है, मेजॉरिटी में यहाँ पर भौकाल मचाते हुए सब लोग कह रहे हैं कि एक और तीन सही है। अभी जब भी हम लोग बात करते हैं, देखो बहुत आसान चीज़ है, सबसे पहली चीज़ समझनी है कि यहाँ पर जब भी हम लोग बात करें तो जब भी हम लोग बात करें क्या कि amoebic dysentery is caused by the Entamoeba histolytica, हम लोग पढ़ते हुए आ रहे हैं कि क्या होगा कि जो अमीबिक डिसेंट्री है वो कहाँ से कॉज हो रही है, हम लोगों के वहाँ पर जो अमीबा का कोलोन पोर्शन है वहाँ पर क्या हुआ, लाइसिस हो गया, अमीबा ने लाइस किया और क्या कॉज किया, डिसेंट्री कॉज करी। डिसेंट्री का क्या मतलब होता है, जब भी म्यूकस आ जाए, जब भी ब्लड आ जाए तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिसेंट्री बोलते हैं, ठीक है। अभी यहाँ पर हम लोग बात करें steatorrhoea is caused by the Giardia lamblia. अब ये तो हम लोगों ने अभी देखो, अगर आप लोग थोड़ा सा क्लास को कॉन्शियसली देख रहे होगे, सब लोग इसीलिए पकड़ पाए होगे, ठीक है। लॉर्ड्स अमीबा जो होता है वो क्या होता है, नॉन पैथोजेनिक होता है। क्या होता है, नॉन पैथोजेनिक। और हम लोग अगर बात करें जियार्डिया की, जियार्डिया के अंदर क्या दिक्कत आती है, जियार्डिया के अंदर होता है जो बाइल एब्जॉर्प्शन होता है वो मतलब कि सॉरी बाइल जो होता है ना, एब्जॉर्प्शन हटाता हूँ मैं, जो बाइल होता है वो आपका ब्लॉक हो जाता है, बाइल जो होता है ब्लॉक हो जाता है। जियार्डिया जो है कॉमन बाइल डक्ट के अंदर घुस जाता है, कॉमन बाइल डक्ट से बाइल ब्लॉक हो जाएगा। बाइल ब्लॉक होते ही क्या होगा, आपका <coughs> फैट एब्जॉर्प्शन जो है वो नहीं होगा। फैट एब्जॉर्प्शन नहीं होगा तो सारा का सारा फैट कहाँ आ जाएगा, स्टूल के अंदर। तो स्टूल प्लस क्या हो जाएगा, फैट। और जब भी स्टूल और फैट एक साथ मिलेगा उसको क्या बोलते हैं, स्टेकोरेज। तो स्टेकोरेज के अंदर क्या होता है, Giardia lamblia is also cause. तो यहाँ पर आपका जो ऑप्शन बन जाएगा वो क्या बन जाएगा, पहला और तीसरा सही है, पहला और तीसरा सेकंड ऑप्शन है।
वो मैंने ही सिखाया है। <laughs> ठीक है, यहाँ पर बात करी जाए तो यहाँ parasitic infection stool cause by anti, बिल्कुल ये तो देखो चीज़ समझ में आनी चाहिए आप लोगों को, ये है ना नॉन पैथोजेनिक होता है। मेरा तो काम यही है कि आपको समझ में आ जाए बस, फिर तो आप आराम से कर पाओगे। डीएचएस महाराष्ट्र के क्वेश्चन, ठीक है यार, महाराष्ट्र महाराष्ट्र के यार पर्टिकुलर स्टेट के क्वेश्चन ढूंढना थोड़े से मुश्किल हो जाते हैं। और जो आप बात कर रहे हो Safdarjung हॉस्पिटल की, इन्होंने यार कोई डेटा लीक नहीं कर रखा, हमने खूब कोशिश करी यार। हम लोग यहाँ पर बैठे बैठे काम क्या रहता है हमारा, सिर्फ हम लोग हंटिंग करते रहते हैं सिस्टम में, एक दो लोग हैं जो हमारी टीम में है जो कि ढूंढते हैं सिर्फ कि सर ये वाली वैकेंसी है, इसका लिए कोई भी पेपर हो कोई भी कुछ हो तो भेज दो या कुछ भी दे दो। फिर काफ़ी सारे कोई बच्चे होते हैं जो बहुत सारी तो आप लोग हेल्प करते हो हम लोगों की, जितने भी लोग हैं thank you so much guys. जो लोग आप लोग यार वीडियो या वो हमें पेपर भेज देते हो ना, शायद हम लोग कुछ करवा चुके होते हैं कुछ नहीं करवाते हैं, तो वो सारे बहुत हेल्पफुल रहते हैं। उनमें से ही कोई शायद स्टूडेंट्स हैं, ये तो हमारी टीम ने ढूंढ के दिया ESIC का पेपर, ये आंसर बन जाएगा इसका। यहाँ पर बात करी जाए अगले सवाल की, देखो ESIC में ऐसे क्वेश्चन कितने सारे आए हुए हैं और ये सारा का सारा पेपर में ऐसा नहीं होता, हम लोगों का पूरा पेपर वो मतलब फ़ोन करके सिर्फ यही बोलते हैं ESIC का पेपर 0 से लेकर वो जितने भी क्वेश्चन है 100 तक वो सारे के सारे प्रिंट रहते हैं, वही का वही आपको मिलने वाला है आगे तक। Which of the following are cause the pathological polyuria, ठीक है, अभी इन्होंने यहाँ पर दे दिया है कि ये पॉलीयूरिया की कंडीशन और वो भी किसमें, पैथोलॉजी के अंदर। यहाँ पर ऑप्शन दे दिया increase fluid intake, diabetes mellitus, diabetes insipidus, high protein diet. हाँ क्या बात है, ऐसे करके लाइक कर दें सभी लोग इस वीडियो को। हमारे टीम मेंबर कह रहे हैं कि लाइक कर दो जल्दी से सभी लोग, ऐसे करने से कुछ हुआ नहीं अभी हुआ? हाँ तो इतना होल्ड क्या करेंगे, करेंगे करेंगे। हाँ देखो गाइस कैसे करना है, ऐसे वाला, देखो ऐसे करने से कुछ होगा अभी, कुछ नहीं हो रहा। देखो ऐसी ऐसी चीज़ें करवाते हैं, सवाल पढ़ाना है लेकिन हम लोग कर रहे हैं कुछ ऐसे कुछ वैसे। ठीक है, यहाँ पर अगर बात करी जाए, देखो सभी लोग आंसर क्या कर रहे हैं, बी आंसर कर रहे हैं। बी क्या है, फर्स्ट और थर्ड, डायबिटीज फ्लूइड इंटेक और डायबिटीज इंसिपिडस। ठीक है, हम लोग बी आंसर कर रहे हैं, चलो कोई बात नहीं। अभी ऑप्शन समझते हैं। यहाँ पर हम लोग जो बात पर, हाँ अगर हम लोग बात करें, देखो आप लोगों ने जो भी आंसर किया, क्या बात है, क्या बात है भाई, क्या बात है, है ना। <laughs> ए भाई बहुत बहुत सारी चीज़ें हो गई हैं एक साथ स्क्रीन के ऊपर। सवाल समझ लो यार, पैथोलॉजिक पॉलीयूरिया जब भी हम लोग बात करते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है यार पैथोलॉजिकल, आप लोग जो फ्लूइड इंटेक बता रहे हो ये फिजियोलॉजिकल है।
तो मेक श्योर करें कि हम पैथोलॉजी की बात कर रहे हैं और आप लोग फिजियोलॉजी की बात कर रहे हैं, तो ये एक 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 वाला ऑप्शन कट ही जाएगा भाई सीधा ही। मैं तो सवाल को सॉल्व करने की अप्रोच ही बदल दी। क्या बात है, मुकेश ने आंसर सही किया है, दशरथ ने आंसर सही किया है, ठीक है। और इससे पहले भी काफ़ी लोग आंसर डी कर रहे थे। यार फ्लूइड जब भी हम लोग पानी ज़्यादा पी रहे हैं, ये तो मेरी कंडीशन है ना, मैं बीमार थोड़े ना हूँ, ये पानी की बॉटल रखी है पीता रहूँगा, नई बॉटल नहीं आ जाती छोटे बच्चों के पास, वो पानी पीते रहते हैं पूरे दिन भर, वो भी तो कंडीशन बनेगी पॉलीयूरिया की। तो वो अगर पॉलीयूरिया कंडीशन है तो वो ऐसा थोड़े ना है कि वो बच्चा बीमार है तो वो पानी पी रहा है, बस वहाँ थोड़ा तो दिमाग से पागल है, नई बॉटल आ गई पानी पी रहा है, लेकिन उसको बीमारी नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो पहला ऑप्शन इसीलिए हट गया, सीधे ही डी पे आ जाओ। लेकिन हाँ ऑप्शन देख लो क्या है कि यहाँ पर अगर बात करी जाए प्रोटीन इंटेक आपका जो भी होगा यूरिन से नहीं रिलेट कर रहेगा, और यहाँ पर डायबिटीज़ मेलाइटस, डायबिटीज़ इंसिपिडस दोनों की दोनों कंडीशन में बढ़ ही रहा है, तो वहाँ पर हमारा आ जाएगा। Which of the followings are the CSF finding in a pyogenic meningitis? देखो अगला सवाल फिर से ऐसा ही है, need to understand that questions, ठीक है। देखो समझ में नहीं आया तो दोबारा समझाऊं, वहाँ आगे क्वेश्चन मार्क नहीं है आपकी जो लिखा हुआ स्टेटमेंट है, ठीक है। दीपक जी कह रहे हैं वेक्टर बॉर्न डिजीज मेरे को करवानी है या क्वेश्चन करवाने हैं, ठीक है। वेक्टर बॉर्न डिजीज करवा देंगे या जो भी चीज़ मिल जाती है करवा देता हूँ, ठीक है। अब वेक्टर बॉर्न डिजीज आप जैसे दीपक ने मैसेज करा है भैया, ठीक है, दीपक जी ने मैसेज किया है यहाँ पर, इस सवाल को भी बताता हूँ। एक चीज़ समझो, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से समझना तुम लोग, वेक्टर बॉर्न डिजीज़ तुम्हें क्या लगता है वेक्टर बॉर्न डिजीज़ इतनी सी है? वेक्टर बॉर्न डिजीज़ के ऊपर जब ऐप के ऊपर क्लास होती है ना, तो शायद मेरे को अट्ठारह दिन लगते हैं वो करवाने में, अट्ठारह दिन या बीस दिन ऐसा एज पर स्केड्यूल, और मैं काफ़ी छुट्टियाँ ले लेता हूँ तो फिर दिक्कत हो जाती है। तो ये जब इतना बड़ा कोर्स है तो वो मैं एक साथ नहीं करवा सकता। आप उसमें पर्टिकुलर सेलेक्टिव नाम दो कि सर ये चीज़ समझ में नहीं आ रही है, तो वो चीज़ करवाई भी जाए, अदरवाइज़ तो मतलब कि फिर कितनी बड़ी चीज़ें हो जाएंगी वो, ठीक है। प्लीज़ वहाँ पर चीज़ें समझें कि आप जैसे ट्यूमर मार्कर था, मुझे पता है कि वो टॉपिक मैं आधे घंटे में करवा लेता हूँ, वो चीज़ मैं आपको करवा दूंगा, ठीक है। प्लीज़ ऐसे टॉपिक्स दें जिनको मैं भी करवा सकूँ, ईजिली करवा सकूँ। विच ऑफ द फॉलोइंग, और रही बात अनीमिया की, अनीमिया के क्वेश्चन प्रिपेयर हो रहे हैं, वो जैसे ही हो जाएंगे, जिस टाइम भी वो कंप्लीट हो जाएंगे वो कर देंगे, ठीक है। यहाँ पर अगर हम लोग बात करें which of the following C S F finding pyogenic, देखो यहाँ पर पहले सबसे जब भी क्वेश्चन ऐसा आया करे ना, फोन पे अंडरलाइन मत करना, मेरे पास है डूडल, तो यहाँ पर क्या होता है ना, पायोजेनिक मेनिंजाइटिस आपके पास जब भी होगा तो आपको पता है पायोजेनिक मेनिंजाइटिस को देखना है। सबसे पहले अभी ऑप्शन ऑप्शन मत पढ़ो, क्वेश्चन करने की अप्रोच समझो। जो लोग बहुत कंफ्यूजन होते हैं वो पहले क्वेश्चन समझो। पायोजेनिक का मतलब है पस प्रोड्यूसिंग, पस प्रोड्यूसिंग मेनिंजाइटिस, आपके दिमाग के अंदर क्या हो जाए, पस हो जाए। अब यहाँ पर देखो लिम्फोसाइट्स आर प्रीडोमिनेंट, पस अगर आपके ज़्यादा होगा तो लिम्फोसाइट ज़्यादा होंगे, न्यूट्रोफिल्स आर प्रीडोमिनेंट, न्यूट्रोफिल ज़्यादा होंगे, प्रोटीन्स नॉर्मल होंगे या प्रोटीन इंक्रीज होंगे। पायोजेनिक कंडीशन कौन कॉज करेगा? आपका बैक्टीरिया करेगा। टी कहाँ रह गया, बैट कहाँ से हो गया, ठीक है। ये जो बैक्टीरिया है वो कॉज करेगा। और बैक्टीरिया जब भी अगर आपके सीएसएफ में, सीएसएफ के अंदर अगर बैक्टीरिया इंक्रीज होगा तो क्या कंडीशन बनेगी? आप तो सिर्फ ये सोचिए, बता दो मेरे को। बोले सर न्यूट्रोफिल जो होगा वो बढ़ जाएगा, सर जो प्रोटीन होगा वो बढ़ जाएगा, ग्लूकोज यूटिलाइजेशन जो ग्लूकोज होगा वो बढ़, ग्लूकोज यूटिलाइजेशन बढ़ जाएगा, ग्लूकोज घट जाएगा। तो जब भी मेरा न्यूट्रोफिल और प्रोटीन बढ़ रहा है तो लिम्फोसाइट प्रीडोमिनेंटली कहाँ बढ़ेगा? वायरस में बढ़ेगा। अभी तो बैक्टीरियल इन्फेक्शन की बात हो रही है तो ये तो नहीं होने वाला है। न्यूट्रोफिल आ रहे हैं, देखो भैया कौन सा वाला है, दो और चार जो बोल रहा हो, दो और चार दो ही वाला बोल रहा है, तो यहाँ पर जो आंसर बनेगा वो क्या बनेगा? दो बनेगा। क्वेश्चन करो वहीं से, इनमें मत फंसो और यहाँ तो बिल्कुल ही मत देखा करो, पहले यहीं पे डील कर लिया करो, क्योंकि अगर नीचे आ गए तो तुक्का ही मारोगे। <laughs> तो मैं बता रहा हूँ, तो मैं खुद नहीं करता क्या, मैं भी तो स्टूडेंट ही हूँ, मैं भी तुमसे ही सीख रहा हूँ, बस थोड़ा पहले सीख लिया था। जब भी अगर यहाँ पढ़ने बैठते हैं ना तो ऐसा लगता है अरे चल यार ये वाला तो मेरे को आ ही रहा है, तो दो नंबर ढूंढ लेते हैं। अच्छा चलो बहुत अच्छी बात है कि दो नंबर ही सिर्फ एक स्टेटमेंट में था तो कर पाओगे, ठीक है। वेक्टर बॉन्ड का कोर्स, भाई ये हमारी टीम से बात करें आप कि सर ऐसा कोर्स बना दें, क्योंकि वही लोग बना रहे होते हैं। मेरा काम है पढ़ाने का, मुझे एक नोटिफिकेशन जाता है श्रेयांश जी इस पे क्लास करनी है, हो जाती है क्लास। चलिए यहाँ पर चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। सीरम लैक्स, ऑप्शन दे दिया सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, फिब्रिनोजन। आज की क्लास का सबसे आसान सवाल इस बोर्ड पे छोटू सा सवाल है, सभी लोग फटाफट से आंसर करेंगे। नाम देखते हैं, ये नया नाम दिखाई दे रहा है मेरे को, शिवराम, बहुत बढ़िया, यहाँ पर आने के लिए बहुत बहुत बधाई हो। आंसर कर रहे हैं बी। अच्छा पहले वाले का की हो गया, चलो बढ़िया बात है। रंजना आंसर कर रही हैं यहाँ पर डी, अर्जुन आंसर कर रहे हैं डी, रोजा आंसर कर रहे हैं D, Mansi, Vijay, Pramod, DMLT point, Jeedeep, Pramod, Jagriti, Ruby, Lalchand, Nishant, Deepika, Deepak, Raj, Jigyansa, loser, Jyoti, Archana, Suraj, Kritika, Shivani, loser. अबे कितने सारे हो, ऐसे सांस भर जाएगी मेरी, ठीक है। रीना रॉक, सबीता, बहुत बढ़िया, भावेश, अंजलि, जितने भी लोग हैं यहाँ पर, thank you so much guys for coming. यहाँ पर अगर बात करी जाए कि जब भी जिन लोगों के नाम नहीं ले पाया, सॉरी फॉर that, है ना, क्योंकि देख नहीं पा रहा हूँ उतनी स्पीड में, आपके शायद स्क्रॉल हो रहा होगा आपके साथ भी। सीरम की बात करी जाए, सीरम लैक्स, सीरम लैक्स क्या होता है? फिब्रिनोजन। फिब्रिनोजन क्या है? क्लॉटिंग फैक्टर है। और सीरम में क्या होता है? सीरम के अंदर, सीरम के अंदर क्या होता है? एब्सेंट।
क्लॉटिंग फैक्टर। अब आपको ऑप्शन में क्लॉटिंग फैक्टर ढूंढना था। जब भी आप एक चीज़ और ध्यान रखना, सोडियम, पोटेशियम और कैल्शियम का जो हम लोग टेस्ट लगाते हैं ना, तो हम यूज ही सीरम कर रहे होते हैं। तो अगर शायद कोई लैब की अप्रोच से आएगा बहुत आसानी से कर पाएगा, जो पढ़ रहा होगा वो भी इस क्वेश्चन को आराम से कर लेगा, ठीक है। <coughs> फिर से एक बढ़िया सा सवाल, और सारे ESIC में आए हुए हैं, दोबारा से कह रहा हूँ जितने लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं सारे क्वेश्चन ESIC के करवा रहा हूँ, ठीक है। और 250 नंबर की क्लास है तो याद भी रहेगी आराम से, आपको बाद में भी मुझसे पूछेगा तो बता पाऊंगा मैं, ठीक है। यहाँ पर बात करी जाए, dash sample is use for the blood gas analysis, venous blood, arterial blood, serum या प्लाज्मा, क्या यूज करोगे? ठीक है, महाराष्ट्र बोर्ड का ही पेपर है ये, डीएचएस। देखो यहाँ पर अगर बात करी जाए, जब भी हम लोग अगर बात करें ब्लड गैस एनालिसिस की, जब भी हम लोग ब्लड गैस के एनालिसिस की बात करेंगे तो यहाँ पर आप लोगों को ऐसा लग रहा होगा कि देखो काफ़ी बार सवाल आता होगा कि सर वीनस ब्लड क्यों यूज़ नहीं करते। अभी थोड़ा सा इस पर डिटेल डिस्कशन करो कि वीनस ब्लड क्यों नहीं करते, ठीक है। आपको पता है आर्टीरियल ब्लड करते हैं, सीरम हम करते नहीं है, प्लाज्मा हम करते नहीं है, हम लोग करेंगे क्या, आर्टीरियल ब्लड, ठीक है। अभी हमारे, मैं इसलिए बता रहा हूँ ये कि अभी फर्स्ट ईयर की एक मैं क्लास ले रहा था कॉलेज में, तो कॉलेज में एक बच्चे ने पूछा कि सर कर लो ना वीनस ब्लड से क्या दिक्कत आएगी, थोड़ी सी ऑक्सीजन कम आएगी, थोड़ी सी बढ़ा के दे देंगे, ठीक है। क्योंकि उनको मैं सिखा रहा था कि एरर्स और मेजरमेंट्स वगैरह वाला टॉपिक, तो उसमें ही मैं ब्लड गैस एनालिसिस का एरर, एरर बता रहा था, नहीं तो ये तुम बाद में पढ़ाते हैं। तो उसको मैं समझा रहा था कि जैसे भाई ये दिल है, ऐसा नहीं होता लेकिन अभी मान लो, ठीक है, इसके जो चेम्बर से आपका जो ये वेंट्रिकल है, यहाँ से क्या होगा, आपका ब्लड निकला, और ब्लड निकलने के बाद कहाँ जाता है, सीधे आर्ट, आर्टरी, आर्ट्रियोल्स, कैपिलरी, और कैपिलरी से चला जाता है ऑर्गन के अंदर। ऑर्गन से आपका ये ब्लड जो होता है वीनस के थ्रू वापस से आपके ब्लड के अंदर आ जाता है, सुपीरियर वेना कावा और इंफीरियर वेना कावा में, ठीक है। और उसके बाद वो डायरेक्ट एंटर होता है राइट एट्रियम के अंदर। ऑर्गन जो होता है वो यूटिलाइज कर लेता है क्या, ऑक्सीजन को तो यूज कर लेता है, और CO2 को क्या करता है, रुको एक मिनट, CO2 को क्या करता है, इसके अंदर डाल देता है। <laughs> ठीक है, CO2 ऑक्सीजन यूटिलाइज कर ली, तो जो ऑक्सीजन यहाँ से निकली वो क्या हो गया, यहाँ पर तो जो मैक्सिमम थी वो यहाँ पर मिनिमम रह गई। जब भी ये मिनिमम रह जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, इसको यूटिलाइज करते हैं, ठीक है। तो ऑक्सीजन की कमी रहती है, और हम लोग जब भी आर्टीरियल ब्लड यूज़ कर रहे होते हैं ना, हमें चेक ही O2 का लेवल करना होता है, क्योंकि क्या पेशेंट को कितनी ऑक्सीजन मिल पा रही है, कितनी नहीं मिल पा रही है, कब मर जाएगा कब नहीं मरेगा हमें नहीं पता है, ठीक है, ऐसा नहीं करते। यहाँ पर बात करी जाए which of the following anticoagulant is ideal for the, कौन सा है, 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 है। देखो ऑप्शन देखो, सोडियम फ्लोराइड, सोडी पोटेशियम ऑक्सलेट, सोडियम ऑक्सलेट या इथाइलिन डायमाइन टेट्रा। हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> ठीक है, यहाँ पर हमारा स्टाफ इस चीज का आंसर दे रहा है और आंसर देने के बाद बहुत खुश हो गए हैं भाई ये सब लोग। तो वो क्या है ना, कैमरा घूमता नहीं है। <laughs> कैमरा से घूमना जाना चाहिए, जैसे खुद ही से कर दो, नहीं करेंगे नहीं करेंगे, अच्छा नहीं लगता, जोकर लगते हैं। ठीक है, यहाँ पर बात करी जाए इस सवाल की, देखो प्लेटलेट्स जब भी हम लोग काउंट कर रहे होते हैं, प्लेटलेट्स काउंट करने के लिए हमें क्या चाहिए होता है, ब्लड चाहिए होता है। जब भी हमें ब्लड चाहिए तो वो पूरा का पूरा होल ब्लड चाहिए। होल ब्लड जो होता है, होल ब्लड के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, ई डी टी ए यूज़ करते हैं। क्या हो रहा है? <laughs> ठीक है, तो हम लोग उसके लिए क्या यूज़ करते हैं, ई डी टी ए यूज़ करते हैं। चलते हैं अगले सवाल पे जल्दी से। यहाँ पर बात करी जाए, during embryonic life blood cells are produced by, दोबारा से सवाल है एक, ठीक है, पटाखे फोड़ने के लिए ऐसे करते हैं कुछ यार, हमारे भी वो पता नहीं है वो क्या करते हैं, लेकिन ठीक है, वो कुछ ना कुछ अभी क्या है ना, आईओएस की ट्रिक्स वगैरह हम लोग तो ऐसे करते हैं। तो अभी यार वैसा हो जाता है कि कुछ ऐसे ऐसे करके करते हैं तब हो जाते हैं वो। करते यार। अच्छा देखो ये क्या है ना, हम लोग भी नया नया कुछ सीखते रहते हैं, आप लोग भी कुछ सीखते रहो। यहाँ पर सब लोग आंसर कर रहे हैं, देखो ऐसे जोकर जोकर सा लगता हूँ ऐसे कि ये देखो पागल आदमी ये क्या कर रहा है, जो रिकॉर्डिंग में देखेगा बाद में वो उसको लग रहा होगा लाइव चैट तो गायब हो जाएगी। यहाँ पर बात करी जाए, during embryonic life blood cells are produce by, blood cell किससे प्रोड्यूस होती है, बोन मैरो से होती है, लीवर से होती है, स्प्लीन से होती है, यॉक सैक से होती है। वह यार बिल्कुल काला कर देते हो यार, है ना। यहाँ पर बात करी जाए, क्वेश्चन सारे के सारे पेपर में है, बीच बीच में मिक्स मिल जाएंगे। तो यहाँ पर देखो यार, आप लोग जब भी आंसर करना, आप देखो कंफ्यूज ही रहोगे कि सर यॉक सैक जो है वो दो महीने के अंदर कर रहा है, क्या हुआ, ठीक है, अच्छा स्प्लीन एंड लीवर जो होते हैं ना वो बाद में करते हैं, तो अभी बस एक मिनट, ठीक है, तो स्प्लीन और लीवर बाद में करते हैं, इसलिए ये हो जाएगा यॉक सैक। बहुत सारे हैं अभी, ठीक है, बहुत सारे सवाल हैं अभी, बाद में करेंगे। क्लास का थोड़ा सा यार यहाँ पर टाइम हो गया। जितने लोग मेरे साथ अभी जुड़े हुए हैं ये चीज़ ध्यान रख लें, आप लोग यहाँ तक पहुँच चुके हैं, ऐसा ही अपने को रोज़ क्लास के अंदर पहुँचना है, ठीक है। रेगुलर हम लोगों को यहीं तक पहुँचना है। जब भी हम रेगुलर यहाँ तक पहुँचेंगे, हम लोग कर रहे होंगे संडे टेस्ट। संडे टेस्ट होगा आपका Testpaperlive ऐप के ऊपर, फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्जेस नहीं देने। संडे टेस्ट एंजॉय करेंगे, उसके बाद उस चीज़ को भी सॉल्व करवा देंगे जो आप लोगों को प्रॉब्लम रहती है ना कि उसके आंसर कैसे मिलेंगे, वो सॉल्व करवा के आप लोगों को मिल जाएगा, ठीक है। तो फिर मिलेंगे गाइज अपनी अगली क्लास के अंदर, तब तक के लिए क्लास को कर दो जल्दी से लाइक, शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ। I hope so आप लोगों को क्लास अच्छी लगी होगी। फिर मिलेंगे अगली क्लास में, बाय बाय।